Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम पढ़ेंगे cloze test and vocabulary, और ये सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और डेफिनेटली एसएससी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये cloze test है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है ये पर्टिकुलरली एसएससी एग्जाम्स के लिए, और डेफिनेटली आईबीपीएस क्लर्क जैसे एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ से देखते हैं। Quit India came uh, Quit India came not from the lips but the aching heart of millions. इसमें जो उन्नीस सौ बयालीस में क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था नाइनटीन फोर्टी टू में, उसके बारे में इसमें डिस्क्राइब किया गया है कि किस तरीके से उसको हमने अचीव किया और क्या उसका इंपॉर्टेंस था इंडिया के लिए। तो Quit India came not from the lips but the aching heart of millions, मतलब लाखों लोगों का, लाखों जो देशवासी हैं, जो लाखों इंडियंस हैं, उनके हार्ट से निकल के आया था ये क्विट इंडिया मूवमेंट, ना कि उनके लिप्स से निकल के आया था। तो ये सेंटेंस का मतलब है इन this open rebellion, मतलब एक ओपन रिवेलियन था, एक पूरी तरीके से बहुत बड़े लेवल पर एक विद्रोह था और काफ़ी काफ़ी फोर्सफुल था या काफ़ी बड़े लेवल पर था। The Indian reached its climax. अब देखिए फर्स्ट में क्या आएगा कि क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान इंडिया अपनी पीक पे था। इंडिया की क्या चीज़ उसकी पीक पे थी? क्लाइमैक्स मतलब होता है पीक, it's मतलब इसका मतलब इंडिया का जो जो भी चीज़ थी वो क्लाइमैक्स थी, वो पीक पे था। तो आपको पता लगाना है कि वो क्या चीज़ थी। तो आपके जो ऑप्शन है वो है पैट्रियोटिज्म यानी देशभक्ति, फ्रीडम, लिबरेशन, रिवोल्यूशन और लीडरशिप। तो डेफिनेटली यहाँ पर रिवेलियन वर्ड आया है, तो रिवोल्यूशन जो वर्ड होगा वो कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से यहाँ पर सही होगा, रिवोल्यूशन। हालांकि यहाँ पर पैट्रियोटिज्म वर्ड भी सही हो सकता है, लेकिन ये नाइन्टी परसेंट सही होगा और ये हंड्रेड परसेंट सही होगा, क्योंकि ये कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी सही है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम डेफिनेटली देशभक्ति की तो बात कर ही रहे हैं, लेकिन रिवेलियन कॉन्टेक्स्ट में जो बात हो रही है वो रिवेलियन की हो रही है, विद्रोह की हो रही है। तो यहाँ पर रिवोल्यूशन जो होगा वो सही वर्ड होगा। पैट्रियोटिज्म यहाँ पर थोड़ा सा क्लोज है, लेकिन सही इसमें जो आंसर होगा वो होगा रिवोल्यूशन। मतलब इंडिया का जो रिवोल्यूशन है, जो क्रांति है, जो विद्रोह की भावना है, वो क्लाइमैक्स पर पहुंच गई थी क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान। The British were not only, the British का मतलब है ब्रिटिशर्स जो थे, ठीक है, the British ये ग्रुप को इंडिकेट कर रहा है और इसका मतलब है कि सारे के सारे जितने भी ब्रिटिशर्स थे जो इंडिया पर रूल कर रहे थे उस समय, उसकी बात हो रही है इसमें। The British were not only by it but also were obliged to quit unilaterally.
अब सेकंड में क्या ऑप्शन है? सेकंड में हम देखते हैं कि जो ब्रिटिशर्स थे ना केवल इससे उनका उनकी पोजीशन, उनकी कंडीशन पर क्या फ़र्क पड़ा था ये हमें बताना पड़ेगा सेकंड ऑप्शन में, बल्कि आ, वो ऑब्लाइज हो गए थे, मतलब उनको लगने लगा था कि अब हमें इंडिया को छोड़ना ही पड़ेगा बिना किसी शर्त के। यूनिलेटरली का मतलब है बिना किसी शर्त के। तो यहाँ पर एक तो प्रपोजिशन दिया है बाय, ठीक है, तो बाय के साथ क्या क्या वर्ड आ सकते हैं? देखिए बाय के साथ अटैक वर्ड नहीं आ सकता, इंस्पायर्ड बाय ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि क्विट इंडिया मूवमेंट से ब्रिटिशर्स जो हैं वो इंस्पायर्ड हो गए, या अटैक्ड बाय, ये दोनों ही वर्ड यहाँ पर एकदम से गलत हैं। इनफीबल का मतलब होता है कमजोर हो जाना, फीबल का मतलब होता है कमजोर और इनफीबल्ड का मतलब होता है कमजोर हो जाना। थ्रेटेंड का मतलब डर जाना, इंप्रेस्ड मतलब प्रभावित हो जाना। तो यहाँ पर तीन जो ऑप्शन है वो बिल्कुल ही गलत हैं, ये ये तीन ऑप्शन यहाँ बिल्कुल ही नहीं आ सकते, इन दो में से एक आ सकता है। अब थ्रेटन हम इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि थ्रेटन का मतलब है कि एकदम से डर जाना, तो डर जाना सही हो सकता है यहाँ पर, लेकिन सही वर्ड क्या है? सही वर्ड ये है कि चूंकि एक बड़े लेवल पर था, इंडिया पूरे लेवल पर था, लार्ज लेवल पर था, इसलिए जो ब्रिटिशर्स की जो पावर है वो कमज़ोर हो गई, इनफीबल हो गई। तो यहाँ पर जो सही जो आंसर होगा आपका वो होगा इनफीबल्ड, सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सेकंड में। तो British were not only enfeebled by it but also were obliged to quit unilaterally. The importance of Quit India can be. अब हम थर्ड में देखते हैं कि इंपॉर्टेंस की बात हो रही है कि क्विट इंडिया मूवमेंट जो था वो किस लेवल का था और किस तरीके से उसकी उसकी पावर को और उसकी वैल्यू को हम यहाँ पर प्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो वर्ड दिए हैं थर्ड में, थर्ड में जो वर्ड दिए established, diffuse, gauge, determined and in invigorated, ठीक है। तो किसी चीज़ का जो महत्व होता है, इंपॉर्टेंस होता है, उसको हम उसको हम क्या करते हैं, उसको हम इस्टेब्लिश करते हैं। वो एक फैक्ट है, उस फैक्ट को हम इस्टेब्लिश करते हैं। तो importance of Quit India can be established, तो यहाँ पर जो वर्ड आएगा वो इस्टेब्लिश्ड वर्ड आएगा। डिफ्यूज का मतलब है जैसे हम बॉम्ब होता है उसको डिफ्यूज कर देते हैं, उसकी पावर को ख़त्म कर देते हैं। गेज का मतलब भी वैसे एस्टिमेट करना होता है, आ, लेकिन आ, यहाँ पर importance of Quit India can be, यहाँ पर एस्टेब्लिश ज़्यादा प्रॉपर वर्ड है। गेज का मतलब ऐसे एस्टिमेट या नापना होता है, तो यहाँ पर हम उस फैक्ट को एस्टेब्लिश कर रहे हैं, इसलिए एस्टेब्लिश वर्ड यहाँ पर ज़्यादा सही होगा। डिटरमिन्ड का मतलब दृढ़ निश्चित होना, और इनविगोरेटेड, इनविगोरेटेड का मतलब होता है अपने आप को स्ट्रॉन्ग फील करना। इसमें इनविगोरेटेड जो वर्ड है ये वाइगर से बना है, वाइगर, वाइगर मतलब होता है पावर।
ठीक है, तो इन्विगोरेटेड मतलब आ, अपने आप को शक्तिशाली महसूस करना। तो यहाँ पर जो सही वर्ड आपका होगा वो एस्टेब्लिश्ड सही वर्ड होगा। Importance of Quit India can be established from Lord Linlithgow statement, मतलब उसके इंपॉर्टेंस को, क्विट इंडिया मूवमेंट की विशालता को, उसके इंपॉर्टेंस को हम लिनलिथगो के स्टेटमेंट से हम एस्टेब्लिश कर सकते हैं। उसका स्टेटमेंट क्या था? उनका स्टेटमेंट था I am engaged here in meeting by far the most rebellion since eighteen fifty seven. मतलब यहाँ पर क्या आएगा, ट्रिवियल तो बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि ट्रिवियल का मतलब होता है छोटा या तुच्छ, सीरियस ऑस्पिशियस का मतलब शुभ, तो रेवेलियन शुभ तो हो नहीं सकता, प्रेजवर्दी भी नहीं हो सकता। मैग्निफिसेंट यहाँ पर सही होगा क्योंकि बहुत बड़े लेवल पर था Quit India movement, large scale पर था, सारे लीडर्स उसमें इन्वॉल्व थे, तो इसलिए डेफिनेटली यहाँ पर आपका जो सही चॉइस होगी वो होगी मैग्निफिसेंट। सीरियस नहीं आ, बोलेंगे क्योंकि सीरियस नहीं था वो वो बड़े लेवल पर था, डेफिनेटली सीरियस तो था लेकिन मैग्निफिसेंट ज़्यादा सही वर्ड यहाँ पर होगा। ठीक है, मैग्निफिसेंट में सीरियसनेस तो अपने आप आ ही जाएगी उसमें। Meeting by far the most magnificent rebellion since eighteen fifty seven, eighteen fifty seven से लेके अब तक का ये सबसे बड़ा और सबसे बड़े लेवल पर ये क्विट इंडिया मूवमेंट जो था नाइनटीन फोर्टी टू में जो स्टार्ट हुआ था वो था। The gravity and extent, मतलब उसका जो ग्रेविटी का मतलब होता है उसका महत्व, इंपॉर्टेंस, और एक्सटेंट मतलब उसकी जो सीमा है, उसकी जो रेंज है। The gravity and extent which we have so far from the world. अब यहाँ पर फ्रॉम आ रहा है तो फ्रॉम के साथ कौन सा वर्ड आप लगा सकते हैं, लेकिन वो कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग भी सही होना चाहिए। इलिसिटेटेड के साथ फ्रॉम आता है, एक्सक्लूडेड के साथ भी आता है, एब्सटेन के साथ भी आता है, कंसील्ड, सभी के साथ फ्रॉम आता है, लेकिन सही वर्ड क्या होगा इसमें? From the world for reason of military security. देखिए मिलिट्री सिक्योरिटी का कोई रीजन है तो उसकी वजह से आप क्या करेंगे, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से किसी चीज़ को क्या करेंगे आप, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से किसी चीज़ को आप छुपा के रखेंगे, कंसील करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका कंसील। ये आपका सही आप आंसर यहाँ पर होगा। Conceal from the world for reason of military security still more significant was. अब देखिए इसके इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या था, जो चर्चिल जो था, Winston Churchill, gloomy disclosure to the king emperor, मतलब जो चर्चिल था उनका एक बहुत ही सैड डिस्क्लोजर था, मतलब बहुत ही दुखी होके उन्होंने इस चीज़ को डिस्क्लोज किया किंग एम्परर के सामने कि अब हमें पावर को इंडिया के हाथों में सौंपना होगा और, और इंडिया को हमें छोड़ना होगा। ग्लूमी डिस्क्लोजर का मतलब है बहुत ही दुख भरा डिस्क्लोजर। डिस्क्लोजर का मतलब है किसी चीज़ को आ, किसी चीज़ को प्रकट कर देना। तो Churchill's gloomy disclosure to the king's emperor that idea of of power. तो यहाँ पर हम पावर की क्या करेंगे, यहाँ ब्रिटिशर्स जो है वो पावर का क्या करेंगे, क्या किस चीज़ की बात हो रही है? जब वो क्विट इंडिया कर देंगे, इंडिया को छोड़ देंगे, तो ट्रांसफर ऑफ पावर करेंगे। वो जो उनके हाथ में जो पावर है, जो एम्पायर के हाथ में जो पावर है, वो इंडिया को वो ट्रांसफर करेंगे। तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या वर्ड आ सकता है, यहाँ पर आ सकता है ट्रांसफर ऑफ पावर। सिक्स में transfer of power had become an admitted in the minds of British party leaders. मतलब विंस्टन चर्चिल ने एम्परर के सामने एक ग्लूमी डिस्क्लोजर किया कि ट्रांसफर ऑफ पावर अब एक अब एक ज़रूरत बन चुकी है, एक अर्जेंसी बन चुकी है, उसको करना ही होगा, छोड़ना ही होगा। तो यहाँ पर चूंकि हम अर्जेंसी की बात कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर जो सही वर्ड होगा वो आपका होगा इनएविटेबिलिटी। ठीक है, इनएविटेबिलिटी। तो इनएविटेबिलिटी का मतलब है कि इनएविटेबल, जैसे हम बोलते हैं इंग्लिश में, इनएविटेबल का मतलब है अनिवार्य होना, किसी चीज़ का कंपलसरी होना। ठीक है, तो जो चर्चिल ने, चर्चिल का जो ग्लूमी डिस्क्लोजर था किंग एम्परर के सामने, और उसने बोला था कि ट्रांसफर ऑफ पावर अब एक अनिवार्यता बन चुकी है और सारे ब्रिटिश लीडर इस बात को मान रहे हैं। तो यहाँ पर आएगा inevitability. In the minds of British party leaders, although his public statements were diametrically opposite, लेकिन उसके जो पब्लिक स्टेटमेंट थे वो पूरी तरीके से अलग थे। हालांकि एम्पायर के सामने उसने बोल दिया था कि एक अब ट्रांसफर ऑफ पावर हमें करना ही होगा। अब इसके बाद एट्थ में देखते हैं, the created by Quit India made the British. Quit India movement ने किस चीज को क्रिएट किया, ये यहां पर आएगा। यहां पर एट्थ में जो फिलअप आएगा वो वो चीज होगी जो जो ब्रिटिशर्स ने क्रिएट की या क्विट इंडिया मूवमेंट ने सॉरी क्रिएट की। तो क्विट इंडिया मूवमेंट ने किस चीज को क्रिएट किया? क्विट इंडिया मूवमेंट ने एक अर्जेंसी को क्रिएट किया कि अब तो आपको जल्दी से जल्दी इंडिया को छोड़ना ही होगा। तो यहां पर अर्जेंसी के लिए जो वर्ड है वो है एक्सीजेंसीज। ये है अर्जेंसी के लिए वर्ड। वेंजियंस का मतलब होता है बदला या रिवेंज। टैबू मतलब जो सोशली जो चीज़ बैन होती हैं उनको हम टैबू बोलते हैं। और एनार्की का मतलब होता है अराजकता, जब कोई रूल नहीं होता तो उसको हम बोलते हैं एनार्की। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो वर्ड आएगा एट्थ में वो होगा एक्सीजेंसीज यानी अर्जेंसीज, क्योंकि क्विट इंडिया मूवमेंट ने एक्सीजेंसीज क्रिएट की थी ब्रिटिशर्स के माइंड में। Exigencies created by Quit India made the British made the British. अब यहां पर क्या आएगा कि क्विट इंडिया मूवमेंट ने जो अर्जेंसी जो क्रिएट की थी उससे ब्रिटिश इंडिया को क्या हुआ, उससे ब्रिटिश इंडिया को ब्रिटिश इंडिया को एहसास हुआ। ठीक है, तो यहां पर रियलाइज वर्ड आपका सही होगा।
The exigencies created by Quit India made the British realise, ठीक है, इस चीज़ से ब्रिटिश इंडिया को यह एहसास हुआ कि they could no longer keep India in power. देखिए उस चीज़ से इनको यह एहसास हुआ कि अब वो इंडिया को ज़्यादा दिनों तक बॉन्डेज में नहीं रख सकते, ठीक है, उसकी पावर के अंतर्गत थे आ, सारे जो लोग थे, इंडिया एक बॉन्डेड कंट्री था, मतलब उसकी उसकी पावर जो थी वो ब्रिटिशर्स के हाथ में थी, तो इसलिए यहाँ पर बॉन्डेज जो वर्ड होगा वो सही होगा। तो इस तरीके से आपको इस cloze test को करना है। अब यहाँ पर आप कुछ वोकेबलरी वर्ड पढ़ेंगे, ये बैंकिंग के और एस एस सी के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर आपको एंटोनिम पता लगाना है इस वर्ड का, इंपीरियस। इंपीरियस का क्या मतलब है? इंपीरियस का मतलब है जो बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग है, बहुत ही ज़्यादा एरोगेंट और घमंडी जैसा व्यक्ति है, बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग व्यक्ति है, उसको हम बोलते हैं इंपीरियस। काफ़ी अच्छा वर्ड है ये। और डोसाइल जो होता है एकदम अपोजिट होता है। डोसाइल का एकदम सर्वेंट जैसा जो व्यक्ति होता है, एकदम ओबीडियंट व्यक्ति होता है, उसको हम बोलते हैं डोसाइल। तो डोसाइल और इंपीरियस ये दोनों अपोजिट वर्ड हैं। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो होगा डोसाइल, ठीक है। अनइम्पॉर्टेंट जिसका कोई महत्व नहीं है तो ये नहीं होगा। पैसिफिक मतलब जो पीसफुल जिस व्यक्ति का नेचर है उसको हम बोलेंगे पैसिफिक। स्लॉपी मतलब एकदम केयरलेस और एकदम अनसिस्टमेटिक किसी चीज़ को यदि आपने किया है तो उसको हम बोलते हैं स्लॉपी। और प्यूराइल का मतलब होता है चाइल्डिशली सिली, मतलब बहुत ही ज़्यादा मूर्खतापूर्ण कोई चीज़ हो उसको हम बोलते हैं प्यूराइल। तो ये नहीं होंगे यहाँ पर, इसका जो एंटोनिम होगा इंपीरियस का वो होगा डोसाइल, ये आपका आंसर यहाँ पर होगा। सेकंड, इलस्ट्रियस का मतलब क्या है? इलस्ट्रियस का मतलब वेल नोन, फेमस, बहुत ही बहुत ही फेमस व्यक्ति, बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड व्यक्ति, उसको हम बोलते हैं इलस्ट्रियस। तो डेफिनेटली अनडिस्टिंग्विश्ड यहाँ पर इसका ये एंटोनिम हो जाएगा, अनडिस्टिंग्विश्ड इलस्ट्रियस का। नास्टी मतलब बहुत ज़्यादा बेकार, भद्दा या अनप्लीजेंट। हेजी का क्या मतलब है? हेजी का मतलब है, हेजी, हेज हम बोलते हैं फॉग को, कोहरा जो होता है, तो कोहरे की वजह से आसपास का जो एटमॉस्फेयर होता है वो साफ से दिखाई नहीं होता है, साफ से दिखाई नहीं पड़ता है, अनक्लियर हो जाता है वो, तो इसलिए हेजी का एक मतलब अनक्लियर भी होता है या वेग भी होता है, V A G U E, ठीक है। और इनकार्सिरेट का मतलब है प्रिजन कर देना किसी को, किसी व्यक्ति को जेल में डाल देना, उसको हम बोलते हैं इनकार्सिरेट। तो यहाँ पर इलस्ट्रियस का जो सही आंसर होगा, मतलब सही एंटोनिम होगा, वो होगा आपका अनडिस्टिंग्विश्ड। आगे हम देखते हैं इमेक्यूलेट का क्या मतलब है। इमेक्यूलेट का मतलब एकदम क्लीन, एकदम टाइडी, उसको हम बोलते हैं इमेक्यूलेट, एकदम परफेक्ट, ठीक है। तो कंटेमिनेटेड इसका डेफिनेटली एंटोनिम हो जाएगा। कंटेमिनेटेड का मतलब होता है प्रदूषित।
इर्रिवेरेंट मतलब जो डिसरिस्पेक्टफुल है, वर्जिन मतलब जो अनटच्ड है या फ्रेश है, और जर्मिनल मतलब जिसका भी जर्मिनेशन हो रहा है, जिसका भी अंकुरण हो रहा है, जो अभी इनिशियल स्टेज पर है, एकदम से इनिशियल स्टेज पर है, उसको हम बोलते हैं जर्मिनल। तो यहाँ पर इमेकुलेट का जो आंसर होगा, मतलब जो एंटोनिम होगा वो होगा कंटेमिनेटेड। इनकल्पेट, इनकल्पेट जो वर्ड है, ये कल्प्रिट एक वर्ड होता है, आपने सुना होगा कल्प्रिट। कल्प्रिट का मतलब जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ है, ठीक है। तो इनकल्पेट का मतलब है किसी को एक्यूज करना, किसी के ऊपर आरोप लगाना, जबकि एक्सोनरेट का मतलब है किसी को फ्री कर देना, जिसको हम एब्जॉल्व भी बोलते हैं। तो इनकल्पेट का जो एंटोनिम होगा वो होगा एक्सोनरेट। अरेन का मतलब भी एक्यूज है, इंडाइट का मतलब भी एक्यूज है, इनकार्सिरेट का मतलब जेल में डालना, बंद करना, डिबेस का मतलब नीचा दिखाना, गंदा करना। तो ये सारे वर्ड मीनिंग है, काफी इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स हैं यहाँ पर। इंप्यूडेंट का मतलब क्या है? इंप्यूडेंट का मतलब होता है डिसरिस्पेक्टफुल, जो व्यक्ति किसी की इज्जत नहीं करता उसको हम बोलते हैं इंप्यूडेंट। रिस्पेक्टफुल यहाँ पर एंटोनिम होगा। सॉसी का मतलब होता है सजेस्टिव, नॉर्मली सेक्सुअली सजेस्टिव। और इररिवेरेंट मतलब डिसरिस्पेक्टफुल, ठीक है, ये तो इसका सिनोनिम हो गया। और ऑनरस का मतलब टाइम कंज्यूमिंग, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट कोई काम होता है उसको ऑनरस बोलते हैं। क्रेजी मतलब पागलपन। तो ये इसके आंसर्स हैं। तो इस तरीके से इस वीडियो में मैंने एक cloze test आपको एक्सप्लेन किया और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा ये और काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए सभी बैंकिंग और एस एस सी एग्जाम में। और यहाँ पर मैंने वोकेबलरी के वर्ड्स भी कुछ एक्सप्लेन किए हैं जो कि इस समय बैंकिंग और एस एस सी एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। So thank you very much for watching this video. Thank you.